Hello friends, welcome to Wings ek Udaan. मेरा नाम है तनजोत सिंह और आज मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूं पिंटू जी की स्टोरी। अब आप बोलेंगे यार ये तो बोर्ड पे लिख दिया Reorganisation Act 2019 और बात कर रहे हैं किसी पिंटू जी की स्टोरी की जो हमने कभी सुना ही नहीं है जनरल नॉलेज में। तो आज मैं आपको बता दूं कि जो मेरी स्टोरी है पिंटू जी की, उससे सिर्फ हम Reorganisation Act ही नहीं, हम आर्टिकल 2 भी सीखेंगे, हम आर्टिकल 3 भी सीखेंगे, हम आर्टिकल 107 भी सीखेंगे, 108 भी सीखेंगे, 117 भी सीख लेंगे, 35A भी सीख लेंगे, 110 भी सीख लेंगे, 368 भी सीख लेंगे। और ये सब सीखने के लिए हमने कुछ नहीं करना, बस सुननी है एक छोटी सी 10 मिनट की पिंटू जी की स्टोरी, मिस्टर पिंटू जी। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए मैं आपको लेके चलता हूं अपनी स्टोरी की तरफ, जिसकी मदद से हम इन सभी कॉन्सेप्ट्स को पकड़ेंगे, पढ़ेंगे, समझेंगे और एनालाइज करेंगे। फाइन, तो चलते हैं बिना टाइम वेस्ट किए मेरी पिंटू जी की स्टोरी की तरफ। तो गाइस, एक थे पिंटू जी। पिंटू जी के तीन बेटे थे, सरदार जी 1, सरदार जी 2 और सरदार जी 3। अब गाइस, पिंटू जी की एक बहुत बड़ी परेशानी थी, टेंशन, बड़ी टेंशन होती थी पिंटू जी को, बार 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 बीपी हाई होता था। अब वो जो टेंशन थी पिंटू जी की, उस टेंशन को हल करने के लिए, अपने बीपी को स्टेबल करने के लिए पिंटू जी चाहते थे कि वो अपनी जायदाद अपने तीनों बच्चों में बांट दें, जो कुछ ऐसे थी। पिंटू जी की जायदाद के थे मेन तीन टुकड़े, एक ये पोर्शन, एक ये पोर्शन और एक ये पोर्शन। अब पिंटू जी चाहते थे कि अपनी टेंशन को कम करने के लिए वो ये जायदाद के जो हिस्से हैं वो अपने बच्चों में बांट दे। तो पिंटू जी क्या करते हैं, पिंटू जी जाते हैं सोसाइटी के पास। ये पिंटू जी चले गए, ये चलते चलते रास्ते से पहुंचे सोसाइटी के पास। अब पिंटू जी जाके सोसाइटी से इस बारे में डिस्कस करते हैं कि भाई मैं अपनी जायदाद अपने तीनों बच्चों में बांटना चाहता हूं, तो मैं उसके लिए क्या-क्या कर सकता हूं। क्योंकि कोई भी काम जब गांव में होता है तो सोसाइटी क्या करती है, अपनी एक बुक है, अपनी एक बुक को रेफर करती है जो उनके सोसाइटी के बुजुर्गों ने बनाई है, और उससे देख के बताती है कि हाँ पिंटू जी ने अगर जायदाद बांटनी है तो उसका प्रोसीजर ये ऐसे कर सकते हैं, पिंटू जी ने कोई भी काम करना है तो वो सोसाइटी अपनी बुक की मदद से अपने रूल्स एंड प्रोसीजर्स पिंटू जी को बताती है, जिसकी हेल्प से पिंटू जी फिर अपनी जायदाद के हिस्से करते हैं। अब होता ही है कि जैसे ही पिंटू जी जाते हैं सोसाइटी के पास और ये सलाह मशवरा लेते हैं कि भाई मैंने अपनी जायदाद तीनों बच्चों में बांटनी है, तो सोसाइटी बोलती है ऐसा तो हो नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? सोसाइटी बोलती है ये तब तक पॉसिबल नहीं है जब तक पिंटू जी के बच्चों की तीनों लाड़ियां, आई मीन तीनों वाइफ्स, इस बात के लिए एग्री ना कर दें। तो अब तो पिंटू जी बड़ी परेशानी में है, क्योंकि पिंटू जी को पता है ये वाइफ्स माने ये लाड़ियां तो मानने नहीं वाली। पिंटू जी ट्राई भी करके देख देखते हैं लेकिन फिर भी नहीं कोई बात बनती। तो पिंटू जी क्या करते हैं, थोड़ा सा वेट करते हैं। एक टाइम आता है जब ये तीनों लाड़ियां अपने अपने पेके चले जाती हैं। जब ये तीनों लाड़ियां अपने अपने पेके चले जाती हैं और ये तीनों कपल क्या हो जाते हैं अकेले। तो बस फिर फिर क्या था, लाड़ियां पेके, पिंटू जी ठेके, पिंटू जी मारते हैं जैशी, इंजॉय करते हैं, जश्न मनाते हैं और फिर जाते हैं सोसाइटी के पास, बोलते हैं अब तो तीनों लाड़ियां नहीं है, अब तो ये क्लॉज पॉसिबल ही नहीं, अब तो ये क्लॉज बनता ही नहीं है कि तीनों लाड़ियों की परमिशन चाहिए, because they are not there. तो क्या करती है सोसाइटी फिर पिंटू जी को इस जमीन के तीन हिस्से या दो हिस्से जैसा भी पिंटू जी चाहते हैं वो करने के लिए इजाजत दे देती है। अब ये इजाजत सोसाइटी के बड़े तीन मेंबर्स के द्वारा दी जाती है, मेंबर वन, मेंबर टू और मेंबर थ्री। अब जो ये इजाजत दी जाती है सोसाइटी के तीन मेंबर्स के द्वारा, वो कुछ ऐसे दी जाती है। पांच अगस्त को 2019 को सोसाइटी के फर्स्ट मेंबर इसमें हम ही भर देते हैं। दो अगस्त सॉरी छह अगस्त 2019 को सोसाइटी के दूसरे मेंबर इसमें हम ही भर देते हैं और फाइनली तीन दिन बाद 9 अगस्त को सोसाइटी के थर्ड मेंबर भी इसमें हामी भरते हैं। और इस तरह से पिंटू जी अपनी जायदाद का करते हैं बंटवारा। और किस तरह से बंटवारा किया जाता है? अब ये बंटवारा इस तरह से किया जाता है कि जो पिंटू जी के तीन बच्चे होते हैं उसमें से तो पिंटू जी का तीसरा बच्चा होता है, that is Sardar ji number three, ये हमेशा से थोड़ा अलग रहना चाहते थे। तो पिंटू जी क्या करते हैं, सरदार जी थ्री को ये पूरा एरिया दे देते हैं, थोड़ा अलग कर देते हैं, और सरदार जी वन को और सरदार जी टू को इकट्ठा ही रखते हैं। तो पिंटू जी की जो पहले थी, जो पिंटू जी की पहले जायदाद कुछ इस तरह से थी, वो जायदाद अब कुछ इस तरह से हो जाती है, जहां सरदार जी वन सरदार जी टू शेयर कर लेते हैं और सरदार जी थ्री को थोड़ा अलग कर दिया जाता है।
अब आपको पता चल ही गया होगा कि मैं आपको एक्चुअल में क्या समझाना चाहता था। तो मैं आपके साथ बात कर रहा था रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट की। तो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट कैसे बना कि सेंटर चाहती थी कि हमारी जो स्टेट है जे एंड के, ये जे एंड के का नक्शा है, समवट इक्विवेलेंट टू जे एंड के, हमारी स्टेट का जो नक्शा है उसमें हम लद्दाख को अलग कर दें, लद्दाख को अलग कर दें, जम्मू कश्मीर को अलग कर दें और इन दोनों को एक यूटी बना दें, मे भी आने वाले टाइम पे स्टेट भी बना दें। तो अब सरकार जो ये करना चाहती थी, सरकार को ये सब करने के लिए इजाजत चाहिए थी पिंटू जी की नुओं की, पिंटू जी के बेटों की वाइफ्स की। और ये जो वाइफ्स थी यहां मेरी स्टोरी में ये रोल प्ले करती हैं हमारे स्टेट लेजिस्लेचर का, क्योंकि 370 एक्ट की वजह से, जिसे हम 35 ए के नाम से भी जानते हैं, 370 एक्ट की वजह से जो भी डिसीजन सेंटर ने हमारी स्टेट के लिए लेना है उसके लिए स्टेट की रजामंदी होनी भी बड़ी ज़रूरी है। पर हमें पता है कि 370 की वजह से हमारे अपने कॉन्स्टिट्यूशन में एक क्लॉज था कि हम चाहें तो स्टेट की चीज़ों, सेंटर की चीज़ों को अडॉप्ट कर सकते हैं और हम चाहें तो उन्हें अडॉप्ट नहीं कर सकते। इसीलिए जब हमारे स्टेट का लेजिस्लेचर सस्पेंडेड था, जब कॉन्स्टिट्यूशन मशीनरी हमारे स्टेट की गवर्नर के हाथ में थी, ना कि स्टेट कॉन्स्टिट्यूशन मशीनरी के हाथ में, तो उस टाइम सेंटर ने क्या किया, पार्लियामेंट में ये बिल इनिशिएट किया जिसे बोला जाता है रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट ऑफ 2019। अब यहां पे जो सोसाइटी है, सोसाइटी से मेरा मतलब है पार्लियामेंट। इस स्टोरी में जो सोसाइटी है वो है हमारा पार्लियामेंट। जो सोसाइटी की किताब के बारे में मैं बता रहा था, ये किताब है हमारी कॉन्स्टिट्यूशन की बुक। हमारे जितने भी आर्टिकल्स हैं, जितने भी रूल्स हैं जो हमने कई देशों से लिए हुए हैं, जो हम आज फॉलो करते हैं। और इन तीन सोसाइटी के मेंबर्स से मेरा मतलब था member number 1 Rajya Sabha, member number 2 Lok Sabha and of course member number 3 president. अब आपको इतना पता चल ही गया पिंटू जी कौन थे, उनकी टेंशन क्या थी, तीन बेटे कौन थे, सोसाइटी कौन थी, सोसाइटी की किताब क्या चीज थी, सोसाइटी के मेंबर्स क्या थे। अब ये सब करने के लिए हमारे सेंटर को कुछ प्रोसीजर्स को फॉलो करना पड़ता है और वही प्रोसीजर्स हमारे सोसाइटी में या हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बिल के शेप में होते हैं। अब इस बिल को पास करने के लिए इन तीन सोसाइटी के मेंबर्स ने क्या-क्या रोल प्ले किया, आइए जानते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड पे। तो अब मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूं। हमारे जो पार्लियामेंट है यहाँ पे तीन तरह के बिल्स इनिशिएट किए जा सकते हैं। मनी बिल, ऑर्डिनरी बिल और constitutional amendment bill. Money bill माने आर्टिकल 110, ऑर्डिनरी बिल माने आर्टिकल 107, 108 और कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल माने आर्टिकल 368। फाइनेंशियल बिल्स भी होते हैं आर्टिकल 117, अभी हम उसमें नहीं जा रहे, वो भी समझा दूंगा आपको मैं। आइए थोड़ा सा डिफरेंस देखते हैं पहले हम कि एक मनी बिल और एक ऑर्डिनरी बिल में क्या डिफरेंस है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, हमारा कोई भी एग्जाम हो, हो सकता है हमारे आने वाले jkssb के किसी एग्जाम में इसके पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन आ जाए, या ज़िंदगी में हम कभी किसी भी एग्जाम में बैठें तो इन आर्टिकल्स के बेसिस पे क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि ये बड़े ही इंपॉर्टेंट है और इनसे अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आइए इनको पढ़ते हैं। गाइस, जो मनी बिल है वो हमेशा इनिशिएट होता है हमारे लोकसभा में, लोकसभा से इनिशिएट होता है और राज्यसभा में जाता है। अब मनी बिल के बारे में मैं बताना चाहता हूं कि मनी बिल के लिए जब भी ये लोकसभा में इनिशिएट होता है तो ऑलरेडी हमने कंसेंट ऑफ प्रेसिडेंट इसमें लिया होता है। तो जब भी लोकसभा में मनी बिल लोकसभा में इनिशिएट इनिशिएट होता है, इतना आपको पता चल गया। ये प्रियर कंसेंट ऑफ प्रेसिडेंट से आता है, ये भी पता चल गया। और फिर ये राज्यसभा में जाता है। अब राज्यसभा मनी बिल के लिए कोई सजेशन भी दे सकती है या नहीं भी दे सकती। अब राज्यसभा में ये मनी बिल 14 दिन तक सरवाइव करता है। 14 दिन तक राज्यसभा इस बिल पे अपना कोई सजेशन दे सकती है, चाहे तो बता सकती है इसमें कोई चेंज होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, वो राज्यसभा की डिस्क्रिप्शन है। लेकिन मुश्किल की बात राज्यसभा के लिए ये होती है कि वो इसको अमेंड करवाने में या इसको रुकवाने में ज़्यादा रोल प्ले नहीं कर सकती। क्यों? क्योंकि जैसे ही लोकसभा से बिल पास होकर राज्यसभा में गया, वैसे ही 14 दिन के अंदर अंदर ये बिल राज्यसभा से वापस लोकसभा में जाता है। अगर राज्यसभा ने कोई अपनी सजेशन दी है लोकसभा या नहीं दी है, लोकसभा का ये इंडिविजुअल राइट है उस सजेशन को लेना या नहीं लेना। इसका मतलब राज्यसभा कुछ भी कर ले, ये बिल अल्टीमेटली पास ही माना जाता है, ये अल्टीमेटली पास ही माना जाता है। अब इसका मतलब ये है कि लोकसभा में मनी बिल की एक तरह से इंडिविजुअल डिस्क्रिशन है कि राज्यसभा में वहां राज्यसभा के पास उसका इतना जोर नहीं चलता। अब वैसा ऑर्डिनरी बिल्स में नहीं होता। जब भी ऑर्डिनरी बिल, जो ऑर्डिनरी बिल्स होते हैं, ये पहले तो ये लोकसभा या राज्यसभा दोनों में इनिशिएट हो सकते हैं।
तो जो ऑर्डिनरी बिल है मैंने आपको बता दिया, लोकसभा राज्यसभा दोनों में इनिशिएट हो सकते हैं। सपोज ये लोकसभा से इनिशिएट हुआ बिल और राज्यसभा के पास गया। अब यहाँ पे मनी बिल में या हमारे पास लोकसभा राज्यसभा के पास चौदह दिन थे इसका रिप्लाई देने के लिए, लेकिन यहाँ पे राज्यसभा के पास सिक्स मंथ्स रहते हैं इस पे एक्शन लेने के लिए या इसका रिप्लाई देने के लिए। अब आप डिफरेंस समझिए, यहाँ पे राज्यसभा रिप्लाई दे या ना दे ये बिल पास हो गया, लेकिन यहाँ पे राज्यसभा अगर रिप्लाई ना दे, अगर सहमति ना भरे तो ये बिल पास नहीं होता है। अल्टीमेटली एक जॉइंट सिटिंग करवाई जाती है जहाँ पे राज्यसभा और लोकसभा दोनों के मेंबर्स बैठते हैं और फिर इस बिल को डिस्कस किया जाता है छह महीने के बाद, जो जॉइंट सिटिंग करवाता है प्रेसिडेंट, हमारे प्रेसिडेंट। अब आपको पता है सोसाइटी के तीन मेंबर्स थे, I already told you one two three, एक की डिस्क्रिप्शन, दूसरे की डिस्क्रिप्शन, तीसरे की डिस्क्रिप्शन। जब तीनों की डिस्क्रिप्शन हो जाएगी तब हम मानेंगे कि वो बिल पास हो गया। अब मनी बिल के केस में क्या होता है, प्रेसिडेंट या तो इसको पास कर सकता है या तो इसको खारिज कर सकता है, लेकिन प्रेसिडेंट इसको वापस नहीं भेज सकता रिकंसीडरेशन के लिए। जबकि ऑर्डिनरी बिल्स में प्रेसिडेंट इसे पास भी कर सकता है, इसे खारिज भी कर सकता है और इसे रिकंसीडरेशन के लिए वापस भी भेज सकता है। ये मेन मेन मोटे मोटे डिफरेंसेस है हमारे मनी बिल के अंदर, मनी बिल के और ऑर्डिनरी बिल के। मनी बिल में हमारे टैक्सेशन के बिल्स होते हैं, हमारे स्टेट एक्सपेंडिचर्स के, सेंटर एक्सपेंडिचर्स के बिल हो सकते हैं। और मनी बिल के जो मनी बिल होते हैं वो ज़्यादातर मिनिस्टर्स ही इनिशिएट करते हैं, लेकिन ये एक प्राइवेट मेंबर्स जो होते हैं हमारे पार्लियामेंट के वो भी इनिशिएट कर सकते हैं। तो ये है मोटे मोटे डिफरेंसेस मनी बिल के और ऑर्डिनरी बिल के। आइए हम अब समझते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल। अब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल के नाम से ही आपको समझ आ जाएगी कि ये बिल क्या करना चाहता है। ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करना चाहता है, मतलब चेंज करना चाहता है। हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशन की किताब है उसमें या तो कोई रूल चेंज करना चाहता है या कोई रूल डिलीट करना चाहता है या कुछ कोई रूल मॉडिफाई करना चाहता है। तो जब भी ऐसे बिल्स की ज़रूरत पड़ती है पास करने की तो वो हमेशा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल से पास किए जाते हैं। आइए इसे नेक्स्ट स्लाइड पर समझते हैं। तो अब हमारा reorganisation act of J and K जो था, जो हमारा reorganisation act of J and K था, वो भी एक कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल था। तो ये बिल जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल होते हैं, ये या तो सोसाइटी के फर्स्ट मेंबर या सोसाइटी के सेकंड मेंबर दोनों में से कोई भी इनिशिएट कर सकता है।
which means society माने पार्लियामेंट और इसके मेंबर्स माने Lok Sabha, Rajya Sabha and president that I have already discussed with you. So मैंने आपको ये बताया कि जो reorganisation act of J and K है, इसमें जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल है ये आइदर लोकसभा और राज्यसभा दोनों में कहीं भी इनिशिएट हो सकता है। अब इसकी अच्छी बात यह है कि जब तक ये दोनों इंडिविजुअली इस पे अपनी हाँ ना कर दें तब तक ये बिल आगे प्रेसिडेंट के पास जाता ही नहीं है। कहने का मतलब है कि यहां पे अनलिमिटेड डेज, मतलब एंडलेस डेज तक अगर ये बिल पेंडिंग है तो पेंडिंग है, कोई जॉइंट सिटिंग का प्रोविजन भी नहीं है। तो इसीलिए हर मेंबर को ये बिल इंडिविजुअली स्पेशल मेजोरिटी से पास करना पड़ता है। स्पेशल मेजोरिटी का मतलब more than fifty, fifty percent of the people. तो जब तक ये स्पेशल मेजोरिटी से पास नहीं होगा इन दो हाउसेस से, तब तक ये बिल प्रेसिडेंट के लिए, प्रेसिडेंट के कंसेंट के लिए आगे नहीं जाता। अब मजे वाली बात यह है कि प्रेसिडेंट को इसमें अपनी हामी भरनी ही पड़ती है। President must give his assent to constitution amendment bill, must give his assent to constitution amendment bill. तो मैंने आपको बताया कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल या तो राज्यसभा या तो लोकसभा कहीं भी इनिशिएट हो सकता है। अब इनिशिएट होने के बाद ये दोनों हाउसेस से जब तक स्पेशल मेजोरिटी से पास ना हो जाए प्रेसिडेंट के पास नहीं जाता, और जब प्रेसिडेंट के पास जाता है तो प्रेसिडेंट को इसकी हामी भरनी ही पड़ती है। एक और बात मैं आपको इसमें बता देना चाहता हूं कि इन बिल को पास करने के लिए अगर ये किसी स्टेट के कॉन्स्टिट्यूशन को या किसी स्टेट के रूल को अमेंड कर रहे हैं तो हमें स्टेट की रजामंदी भी चाहिए होती है। अगर आप थोड़ा सा पीछे जाएं तो ये स्टेट की रजामंदी यही तीन लाड़ियां हैं जो पिंटू जी को हाँ कर ही नहीं रही थी इस जमीन के बंटवारे के लिए, आड़े आ रही थी। तो पिंटू जी ने क्या किया, किसी तरह से इन्हें पेके भेजा था। वही बात मैं आपको यहां समझाने वाला हूं कि हमने क्या किया, हमारी स्टेट का तो उस टाइम Reorganization एक्ट जब हमारे स्टेट में आया उस टाइम तो हमारे स्टेट में स्टेट लेजिस्लेचर था ही नहीं, सस्पेंडेड था, हम गवर्नर रूल में या प्रेसिडेंट रूल्स के अंदर काम कर रहे थे। लेकिन अगर हमारे स्टेट का लेजिस्लेचर चल रहा होता सपोज, तो हमारे स्टेट के लेजिस्लेचर में से इस एक्ट को सिंपल मेजॉरिटी से पास होना बड़ा जरूरी था, तब जाके ये बिल पास माना जाता।
अब फ्रेंड्स आप पूछोगे ये सिंपल मेजॉरिटी क्या है? सिंपल मेजॉरिटी की मैं आपको अगर एक लेमैन लैंग्वेज में एग्जांपल दूं तो सपोज मेरे घर में टोटल दस मेंबर्स हैं। दस में से मेरे पापा चले गए ऑफिस, मेरे भैया भी चले गए ऑफिस, तो बचे आठ मेंबर्स। अब आठ मेंबर्स को मेरी मम्मा पूछते हैं कि अब बच्चों आपने क्या खाना है, तो पांच उसमें से बोलते हैं कि हमने राजमा की दाल खानी है और तीन उनमें से बोलते हैं कि हमने रोंगी की दाल खानी है। तो ऑब्वियसली राजमा की दाल वाले जो लोग हैं, जो आठ में से पांच हैं, उनकी बात मानी जाएगी। तो फिर क्या था, हमारे घर राजमा बनी और हमने एंजॉय किया। कहने का मतलब है कि पापा को और बड़े भैया को, जो कि उस टाइम घर पे नहीं थे, पूछा ही नहीं गया। इसी को बोलते हैं सिंपल मेजॉरिटी। मतलब जितने लोग भी आपके हाउस में उस टाइम पे प्रेजेंट हैं, सिर्फ उन्हीं से हमने पूछना है, उन्हीं के अंदर उनको काउंट करके देखना है कि उनका फिफ्टी परसेंट कितना बनता है। और जब भी उनका मोर देन फिफ्टी परसेंट, जैसे एट का फिफ्टी परसेंट हो गया फोर और more than fifty percent that means five people, जब भी उनका मोर देन फिफ्टी परसेंट हो जाएगा तो इसका मतलब कि वो सिंपल मेजोरिटी से पास हो गया। इसी तरह से पास किया गया हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल। तो गाइज हमने सीखा मनी बिल क्या होता है, हमने सीखा ऑर्डिनरी बिल क्या होते हैं, हमने सीखा आ, अपना कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल क्या होता है। अब ये तीनों प्रोसीजर्स जब तक हमें पता नहीं चलेंगे तब तक हम Reorganisation एक्ट के कोर को समझ ही नहीं सकते कि ये एक्ट एक्चुअल में लाया कैसे गया, कैसे आ गया ये एक्ट, क्या क्या प्रोसीजर्स, क्या क्या रूल्स, क्या क्या पार्ट्स, क्या क्या क्लॉजेस, क्या क्या सब क्लॉजेस को फॉलो करना पड़ा हमारी सरकार को कि जाके ये एक्ट हमारी स्टेट में इंप्लीमेंट होके हमारी स्टेट को आज यूटी में कन्वर्ट करवा दिया। फाइन। अब गाइज ये तो बात रही सोसाइटी के मेंबर्स की कि सोसाइटी के तीनों मेंबर्स का क्या रोल रहता है एक बिल को पास करने के लिए, जिसकी हेल्प से इन्होंने हमारे Reorganisation एक्ट को दो हज़ार उन्नीस में अप्लाई करवाया जे एंड के में। अब लेकिन अगर आपको याद होगा मेरी पहली स्लाइड में मैंने कहा था कि सोसाइटी जो भी करती है अपनी एक बुक की वजह से करती है, बुक की हेल्प से करती है, जो बुक हमारी बुजुर्गों ने बनाई है। वहां पे मैं आपको ये बताना चाहता था कि जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन की किताब है जो कई देशों से ली गई है, ऑलमोस्ट पूरे वर्ल्ड से ही ली गई है, अच्छे अच्छे वर्ल्ड के क्लॉजेस लॉज को लेके हमारी ये किताब को बनाया गया है। इस किताब के कौन से आर्टिकल्स को यूज करके या इस किताब की कैसे परमिशन ली गई कि हमारे स्टेट में Reorganisation एक्ट आया, उसको यूटी में कन्वर्ट कर दिया गया, या फिर स्टेट को जब भी रीऑर्गेनाइज करना है या ऐसा कोई डिसीजन लेना है तो इस किताब से मतलब कॉन्स्टिट्यूशन से कौन से आर्टिकल को यूज करना है, तो उसका आंसर है आर्टिकल थ्री।
आज मैं आपको आर्टिकल थ्री, आर्टिकल टू दोनों ही पढ़ा दूंगा। तो आइए थोड़ा सा सुनते हैं आर्टिकल थ्री के बारे में। अब गाइस आर्टिकल थ्री का क्या मतलब है कि ये कहता है कि जो हमारा इंडिया है, हमारी भारत माता है, हमें जब भी इसके हमें जब भी इसके किसी भी इंटरनल पार्ट को रीऑर्गेनाइज करना होगा तो हम आर्टिकल थ्री की हेल्प से कर सकते हैं। इंटरनल पार्ट को रीऑर्गेनाइजेशन, रीऑर्गेनाइज करने का मतलब आपको पता ही होगा, जैसे यहाँ पे आंध्र प्रदेश था, आज यहाँ पे तेलंगाना है, पर पहले ये एक ही स्टेट थी। तो हमने क्या किया, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना को अलग कर दिया, इसको अलग स्टेट बना दिया, इसको अलग स्टेट बना दिया। आपको पता है जैसे पंजाब था, यहाँ पे पहले पंजाब में, पहले पंजाब में चंडीगढ़ भी था, हिमाचल भी था, हरियाणा भी था। वो गाना भी आपने सुना होगा, चंडीगढ़ हिमाचल ते हरियाणा दे दो। वो इसलिए बोलते हैं क्योंकि पहले Chandigarh, Haryana, Himachal was itself the part of Punjab only, but later on क्या किया गया, चंडीगढ़ बाहर चला गया पंजाब से, हरियाणा भी चला गया, हिमाचल भी चला गया। तो मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि ये सब जो भी रीऑर्गेनाइज हुआ हमारे विद इन द यूनियन, ये किसकी वजह से हुआ? आर्टिकल थ्री की वजह से। कल को हो सकता है हमारी स्टेट के साथ पंजाब को जोड़ दें और इस पूरे एरिया को एक ही बना दें, वो भी कैसे किया जाएगा? आर्टिकल थ्री की वजह से। तो मेरा कहने का ये मतलब है कि जब भी इंडियन बाउंड्री की लिमिट्स के अंदर किसी भी स्टेट को या यूनियन टेरिटरी को जब भी रीऑर्गेनाइज करने की बात आएगी तो हम, हमें आर्टिकल थ्री ही यूज करना पड़ेगा। मतलब वो जो कॉन्स्टिट्यूशन की बुक है वो आर्टिकल थ्री की परमिशन से ही हमें ऐसा करवाएगी। फाइन। अब क्वेश्चन ये उठता है, सपोज क्वेश्चन ये उठता है कि क्या ऐसा भी कोई प्रोविजन है जिससे हम किसी और स्टेट को अपने साथ मर्ज कर लें या किसी और कंट्री को अपने साथ मर्ज कर लें जो कि इंडियन बाउंड्री पे नहीं आती। फॉर एग्जाम्पल सपोज पाकिस्तान है। अब पाकिस्तान है तो हमारा बच्चा ही है ना, हमेशा से बच्चा ही रहा है। तो कल को पाकिस्तान मतलब हमारे बच्चे का मन करे तो चलो पापा के पास वापस चलते हैं, क्योंकि अपने घर में तो वैसे भी पूरी नहीं पड़ रही है, आप जानते ही हो उनकी जीएसटी का क्या हाल है, सॉरी उनकी जीडीपी का क्या हाल है। तो अब पाकिस्तान को कल को मन कर जाए कि चलो वापस चलते हैं पापा के पास, तो हमारा दिल भी बड़ा है, हम भी एक्सेप्ट करेंगे ही, अपना बच्चा ही है, हमसे ही निकला है। तो कहने का मतलब है कि अब पाकिस्तान आज, आज के टाइम पे तो इंडियन बाउंड्री में नहीं ना आता, इसके बाहर है। तो जब भी इंडिया की बाउंड्री के बाहर कोई स्टेट या कोई कंट्री इंडिया से मर्ज करना चाहे या इंडिया उससे खुद में मर्ज करना चाहे या किसी सर्कमस्टांस की वजह से वो मर्ज हो जाए, तो वहां पे आर्टिकल यूज होगा टू।
जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन की बुक है वो आर्टिकल 2 को यूज करके, इस बुक के आर्टिकल 2 को यूज करके किसी एक्सटर्नल बाउंड्री को इंडिया में जोड़ा जा सकता है। तो ये थी कहानी आर्टिकल 2 की और आर्टिकल 3 की। तो आइए गाइस सम अप करते हैं। तो देखा हमने कैसे पिंटू जी की मदद से आज Reorganisation एक्ट के बेसिस को समझा कि ये एक्ट कैसे लाया, क्यों लाया, क्या-क्या आड़े आया इसके और क्या-क्या ज़रूरतें हमें पड़ी इसको लाने के लिए। हमने सीखा आर्टिकल 2 क्या है। आपको फिर से फटाफट रिमाइंड करवा दूं तो आर्टिकल 2 क्या है, जब भी हम इंडिया के किसी बाहर की बाउंड्री को अपने साथ जोड़ना चाहते हैं तो हम किसका यूज करेंगे, आर्टिकल 2 का। आर्टिकल 3 क्या है, within the boundary of India जब भी हम कुछ रीऑर्गेनाइज करेंगे तो हम आर्टिकल 3 को यूज करेंगे। फिर हमने पढ़ा आर्टिकल एक सौ, एक सौ सात क्या है, 108 क्या है, ये दोनों आर्टिकल्स ऑर्डिनरी बिल्स हैं जिसके प्रोविजंस मैं आपको समझा चुका हूं। फिर हमने आर्टिकल 117, ये फाइनेंशियल बिल के लिए है। फाइनेंशियल बिल भी पैसों वाले बिल होते हैं, but those are the bills that are other than money bills. उसके बाद हमने पढ़ा आर्टिकल 35 ए, थोड़ा सा देखा 370 क्या था, इसकी वजह से जो भी सेंटर में पास होता था इंडिविजुअली हमारे स्टेट से पास होना बड़ा जरूरी था। तो आर्टिकल 370 अच्छा था या बुरा, मेरे नज़रिए में अगर आप मैं आपको बताऊं तो आर्टिकल 3 ना जब स्टार्टिंग में आया था बड़ा ही क्यूट आर्टिकल था, बड़ा ही प्यारा आर्टिकल था। अगर सेंटर कोई टैक्स लगाता था तो वो यहाँ लगता ही नहीं था। अगर सेंटर किसी चीज़ पे पैसे बढ़ा देता था लेकिन हमारी स्टेट में वो उतने ही रहते थे, क्योंकि हमारी स्टेट में 370 का ये प्रोविजन था कि सेंटर जो भी अमेंडमेंट पूरे देश में करती है हमारी स्टेट की अपनी मर्जी रहती है कि हम उसे एक्सेप्ट करें या ना करें। तो इसीलिए मेरा अपना ओपिनियन है कि आने वाले दिनों में, अपने आगामी दिनों में 370 आर्टिकल बड़ी अच्छी चीज़ थी, बड़ी प्यारी चीज़ थी, लेकिन समय के साथ इसका मिसयूज होने लगा। अब आप बोलोगे मिसयूज मतलब, मिसयूज मतलब जैसे आपको पता है right to information, right to information act जो है हमारे पास सेंटर में 2005 में आ गया। सेंटर से मेरा मतलब है पूरे देश में 2005 में आ गया, लेकिन इतने अच्छे बिल को हमारी स्टेट में इंप्लीमेंट होते होते 2009 लग गए। आप देख रहे हैं इतना अच्छा बिल और इतना ज़्यादा गैप इसको इंप्लीमेंट करने के लिए। इसका मतलब कि हमारे जो स्टेट में कुछ लोगों के वेस्टेड इंटरेस्ट की वजह से उन्होंने क्या किया, कई अच्छे आर्टिकल्स, कई अच्छे प्रोविजन सेंटर के कुछ ऐसे थे जो यहाँ पे इंप्लीमेंट होने से उन्होंने रोकना स्टार्ट हो गए। इसी, इसी यही एक मतलब बहुत बड़ा रीज़न बन गया कि सेंटर कि 370 सेंटर की बहुत बड़ी टेंशन बन गई, मतलब पिंटू जी की टेंशन जो मैंने स्टार्टिंग में ही आपको समझाया था। तो इस टेंशन को रिमूव करने के लिए फिर वो जो Reorganisation एक्ट लाया वो तो मैंने आपको पढ़ाई दी है। कहने का मतलब कि with time, with the passage of time 370 article थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा बुरा बनता गया हमारे लिए, तभी इसको हटाना बड़ा ज़रूरी बन गया और आज के समय में ये खत्म हो चुका है। फिर हमने पढ़ा आर्टिकल 110, मतलब मनी बिल। मनी बिल कैसे पास होता है, क्या उसमें राज्यसभा की डिस्क्रिप्शन ज़्यादा रहती है, लोकसभा की रहती है, कितने दिन मिलते हैं राज्यसभा को अपना कोई सजेशन देने के लिए, वो सब हमने पढ़ा। और फाइनली हमने पढ़ा आर्टिकल 368 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल। तो इस तरह से आज हमने छोटी सी पिंटू जी की स्टोरी सुनी और अपने सारे टॉपिक्स को कवर कर दिया। तो गाइज इसी तरह मैं आगे आपके साथ आता रहूँगा, जे एंड के के और अच्छे अच्छे टॉपिक्स को लाता रहूँगा और उन्हें हम समझेंगे एक स्टोरी की फॉर्म में, जिससे हमारे आर्टिकल्स, हमारे कॉन्सेप्ट्स, हमारे क्लॉजेस, डाउट्स जो भी होंगे सब क्लियर हो जाएंगे। इसी के साथ आज के लिए इतना ही। Good luck, have a nice day guys.